नमस्कार, ग्लिब्स डॉट इन में आपका स्वागत है। कर्नाटक में चुनाव प्रचार इस समय अपने चरम पर है। खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कर्नाटक के तूफानी दौरे पर हैं। वे लगातार चुनावी सभाएं कर रहे हैं। अब इस चुनावी समर में यूपीए अध्यक्ष सोनिया गांधी भी कूद पड़ी हैं। सोनिया गांधी 8 मई को यहां एक रैली को संबोधित करेंगी। खास बात यह है कि प्रधानमंत्री मोदी और सोनिया गांधी एक ही जिले में एक दूसरे के खिलाफ चुनावी रैलियों को संबोधित करेंगे। सोनिया गांधी करीब डेढ़ साल बाद चुनाव प्रचार के लिए निकली हैं। कर्नाटक में 12 मई को मतदान होगा। ज्यादा से ज्यादा वोटरों को अपने अपने पक्ष में उतारने के लिए मुख्य राजनीतिक दल सत्तारूढ़ कांग्रेस, बीजेपी और जेडीएस ने चुनाव प्रचार को धार देते हुए तूफानी दौरा शुरू कर दिया है। पिछले दो दिनों में खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तथा बीजेपी के तमाम दिग्गज कर्नाटक में डेरा डाले हुए हैं। नरेंद्र मोदी एक दिन में चार चार चुनावी रैलियां कर रहे हैं। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह, केंद्रीय मंत्री राजनाथ सिंह, सुषमा स्वराज, स्मृति ईरानी समेत 40 नेताओं की टीम अलग-अलग जगहों पर रैलियां, जनसंपर्क और रोड शो कर रही है। कांग्रेस ने भी अपने 40 स्टार प्रचारकों को यहां मैदान में उतारा हुआ है। अब खुद सोनिया गांधी भी यहां चुनाव प्रचार करने आ रही हैं। उनका 8 मई मंगलवार को कर्नाटक का दौरा करने का कार्यक्रम है। सेहत ठीक नहीं होने के कारण वे काफी लंबे समय से चुनावी गतिविधियों से खुद को दूर रखे हुए थी। पंजाब, गोवा, गुजरात, मणिपुर, नागालैंड, त्रिपुरा, मेघालय में भी वे चुनाव प्रचार में शामिल नहीं हुई। चूंकि कर्नाटक कांग्रेस के लिए नाक की लड़ाई है, अपने अस्तित्व की लड़ाई लड़ रही कांग्रेस के लिए कर्नाटक में जीत एक संजीवनी बूटी का काम करेगी। यहाँ कांग्रेस सत्ता में भी है, इसलिए खुद सोनिया गांधी यहाँ प्रचार के लिए आ रही हैं। सोनिया गांधी अगस्त 2016 में वाराणसी में एक रोड शो के दौरान बीमार हो गई थी। बीमारी के कारण उन्हें यह रोड शो बीच में ही छोड़ना पड़ा था। तभी से वो किसी भी तरह की चुनावी गतिविधियों से खुद को दूर रखे हुए हैं। सोनिया गांधी कर्नाटक में 7 से 10 मई तक दक्षिणी कर्नाटक और बेंगलुरु के आसपास चुनाव प्रचार करेंगी। चुनाव प्रचार के अंतिम चरण में प्रधानमंत्री 1 मई से कर्नाटक में डेरा डाले हुए हैं। 8 मई को कांग्रेस और बीजेपी दोनों ही पार्टियों के दिग्गज आमने-सामने होंगे। सोनिया गांधी मंगलवार को बीजापुर में एक चुनावी रैली को संबोधित करेंगी। इस दिन इसी जिले में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की भी एक रैली है। सोनिया इसके बाद उत्तरी कर्नाटक में प्रचार करेंगी। उस समय राहुल गांधी दक्षिण कर्नाटक की कमान संभालेंगे।
For more information, log on to www.glibs.in.